किश्टों की अजब कहानी है जैसे तो सत्यों पुरानी है है मन्जर जादो नगरे के है अत्वाली कहानी मैं ये दो दिनों की वासता फल्द जमी की है जबा वो तो है गामों की बनी शंरव की शंरव की शंरव की शंरव की शंरव की यदि तुमने या तुमारे परिवार में भैरवनात की चाओं को परिपून नहीं किया तो वो कदाचित तुमें अपनी तंदर विद्या से बस्सम करते का तुझे अपना मस्तक कहीं दिखाई देगा भी नहीं बादल सहिंग क्योंकि तुने हमारा कारे पून नहीं किया है ना जाने इस मायवी चंगल में कितने और राक्षास गूंदे जो मनुष्यों का भाक्षान करते हैं सावित्री राजकुमारी चंदरमुखी की ओर वो अपने नेत्र उठाने का साहस कर सकता है उस सिद्धी प्राप्त होने के पश्चान तुम दोनों का संकर्ट देखकर हमें समझ में नहीं आ रहा है कि हम तुमें क्या परामश थे यह लिए तुम हमारा परामश माना तो तुम दोनों अपने सरकार से शमा माना उस्जम की क्या होए घठे हाह और हम जब मुढ़ ने उसको एक यह तो हम क्या होए गढ़े के मैच्चे घदे के मैच्चे अभी कुछ तेर पहले जो तुमने गुप्त योजना बनाई थी उसके बारे में सारा मेहल जान गया मेहल के दिवारों को भी पता ना चले कि हम तुमसे मिले थे मेहल चले आपने शिंद रहें कर दो ही तुमस्ением आई से कर दो यहाँ सुनुन। कि तुम्हीं परीपराग्गी हो हाई युवराच ये मेरा अलग रूप है मुझे अलग अलग रूप लेना बहुत पसंद है कहो कैसे याद किया तुमने हम विजन्द पता आपको खोच्टे-खोच्टे थक चुके हैं परीपराग्गी कि चारों दिशाओं के चक्कर काटने के परश्चाद भी वह हमें मिल नहीं सकते चारों और निराशा के बादली दिखाई देदे क्या विजेंद पताप सिंग इस मायावी जंगल से मुक्त हो चुके हैं नहीं यह राच रुपनगर के इस मायावी जंगल में एक बार जो आ ग है कि तो हमारा मिलन होना ही चाहिए ना परीपरागी कैसे मिलन हो सकता था जब भी तुम दोनों भायों की मिलन की घड़ी आई तो यहां कि मायावी शक्तियों ने तुम्हारा पथी बदल दिया पथ बदल दिया यह कैसे सम्भाब हो सकता है परीपरागी मायावी शक्तियों लिए कुछ भी आसम्मों नहीं होता है युवराज अगर वो चाहे तो पलक जपकते ही किसी मनिश्य को अद्रिश भी कर सकती है कि इसलिए अधिक सोचकर अपने आपको अधिक परेशान मत करो विजेंदर पताप सिंग इसी जंगल में है… की हसिए तुम्हारे भाई का अति शिग्र पता लगाकर में तुम्हे बता दूंगे। तुम निश्यंत रहों। तुम से मिलने के परश्चात, आशा की किरन फिर से दिखाई देने लगी है परीपराई। क्या तुम हमें विजंदर प्रताप सिंग से मिलवा सकती है। नहीं योवराज, मैं तुम्हें विजंदर प्रताप सिंग से नहीं मिलवा सकती। क्योंकि इस जंगल में कोई किसी को अपस में नहीं मिला सकता और नहीं इस जंगल के बाहार ले जा सकता है बर्सों से इस मायावी जंगल का यही नियम है जिसे संसार की कोई शक्ती नहीं तोड़ सकते कोई शक्ति नहीं तोड़ सकते, क्या जीवन बर हम यहीं भटकते रहेंगे, यादि विजेंद पताप हमें मिल भी गए, तो क्या हम इस मायवी जंगल को छोड़ दी पाएंगे, मैं यहीं नहीं बता सकते, मैं परिलोक से हूँ, इसलिए पृृथी पर होने वाली सारी मायवी शक्तियों का रहस्या, मुझे नहीं माना, किन्तु इसे दिशा से रूप नगर के और बढ़ते जाओ, विजेंद प्रताप सिंग, तुम्हें इसे दिशा में मिलेंगे, या दिभाग्ये की देवी तुम पर प्रसंद हो गई, तो हो सकता है, इसी रास्ते पे तुम दोनों माईयों का मिलन हो जाए, अब मैं चलती हूँ, अब देखते हैं, परी परागनी के पता हैं, किस माईवी शक्ति के दर्शन होगी है, अब सही वक्त आया है में इनका, ततकाल इस बात की सुचना, परमविर सिंग जी और महाबली लोहा सिंग तक पोजा देनी चाहिए, कर दो को सुचना, अब देखते हैं, मिलन को को के जी अब लोहा है, कि तुम्हारे मुख पर ये विजे की मुश्कान देखकर हमें ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे तुम को ये महत्वपूर्ण सूचना लेकर आई हो बताओ बताओ हमें वो महत्वपूर्ण सूचना क्या है हमारी उत्सुक्ता बढ़ती चली जा रही है कि सुचना ये है हुजूर्ण के मेरी द्रिष्टी ने एक युवराज को देख लिया है कहा है वो युवराज हमारी भुजायों से चकड़ के मारने के लिए फटड़ा रही है नहीं लोह सिंग नहीं हमें किसी भी युवराज को तब तक नहीं मृत्यू डंड देना है जब त हमसे चिन जाएगा उन्हें मृत्यू डंड तब मिलेगा जब भाई रण भी सिंग उन्हें अपने कारागार में डालकर इतना तरपाएंगे इतना तरपाएंगे कि वो अपने खुट्टों के बल गिरकर हमसे मृत्यू की फिक्षा मांगेंगे आप बिल्कुल ठीक कह रहे ह हुजूर्ण जिन युवराजोंने हमारे मंत्री वर को इतनी पीड़ा पहुंचाई है उन युवराजों को इतनी आसान रुत्य देना रुकता होगी जैसे वो हमारे बंदक बनेंगे उसी समय से उनका अनौर्जन बंद कर देना चाहिए ताके कोडों की चोड के साथ-साथ उन्हें भूकर प्यास से बिहाल होने का दद्वी मिलता रहेगा तुमने हमारे मन की बात जान ली है मेंका कि तो अब समय नश्च करने से कोई लाब नहीं होगा कि फिग्र मताओ तुम भिज्य शिवराज को देखा है वो कौन था हमारे क कि चारा वो विजिंदर प्रताप सिंग को हमारे चंगों से चुड़ाने के लिए आया था लेकिन अब वो यह नहीं जानता कि विजिंदर प्रताप सिंग के सासाथ वो भी हमारा बंधक बनने वाला है क्योंकि इस जंगल में उसे लोहा सिंग से कोई भी नहीं बचा सकता को परिपरागनी अब ये परिपरागनी कौन है हमने आज से पूर्वतों उसके बारे में कभी नहीं सुना था मैंने भी पहले उसे कभी नहीं देखा है किन्तु वो सूर्य प्रताप को पत भी बता रही थी और आगे जाकर उसकी सहायता भी करेगी ऐसा कहते हुए मैंने उसे सब्संशना या सके और सदेव सदेव के लिए उसे अपना बंधक बना देंगे शुआ बताव में criança को कहा देखा था जंगल में किस दिशा में गर्यारा हूं वह कर दो कर दो देखो लोगा से दूर को यूवराद चला जाना है जिदी वह वही यूवराद सुरी प्रताप सिंह हुजूर तो तकाल ही इसे दबोच करके बंधक बना लेते हैं ते भी यूवराद सुरीय प्रताप सिंह नहीं अपितु कोई और है। यहां से देखो मेंका Am कहीं तुम्हारी कि ठ्रिष्ठी ठोका तो नहीं खा रही है मेंका एक मायावी शक्ति है हुजूर् और माया खती साधार मनुश्य से बहुत तेज होती है 라 मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकती हूं कि यह उड़ाज सुर्य प्रताप से नहीं कोई और है कि तुम सब्द कह रही हो मेंका कि ये वो युवराज सुर्विकताब नहीं है तो फिर कौन है ये जो रूप नगर का प्रत्मवित होकर एक इन मायू जंगलों बढ़क रहा है बोलो पता नहीं किन्तु इतना अवश्य बता सकती हूं कि थोड़ी दिर के पर शाथ ये हमारा बंदक होगा तुमने हमारे मन की बात जान ली है मेंका हमने हमारे भाई जी को वचन दिया था कि हम दो युवराजों को पकड़ कर लाएंगे किन्तु अब दो नहीं अपितु तीन युवराजों को हमारे भाई जी को फेट करेंगे एक साथ तीन तीन युवराज को उपहार में प्राप्त करके मंत्रियों खुर्शी से फूले नहीं समाएंगे भाग भी हमारा साथ दे रहा है इस युवराज को पकड़ने के लिए कोई योजना बनानी होगी हुदूर योजना बन चुक कि है लोह सेंग हमारी मायावी शक्ती में का जाकर उस युवराज से मीठी मीठी बातें करेंगी उसका परिशे प्राप्स करके उसे यहां नेका लक्ष पीछे उसके पश्चात हम वहां जाकर उसके भाग्य का निर्णे लेंगे जाओ मेंका जाकर उस युवराज को अपना मायावी रूप दिखा दो और उसे इतना विवश कर दो कि वो स्वयमी हमारा बंधक बन जाए आपके आदेश का पालर होगा हुदूर अब इस युवराज को मायर मेंका के जाल में फ्रसने से देवता भी नहीं बचा सकते इस दो магलत स्टाइ मेंपंग्ज से एपदा स्टाइह हो और है त jedemद युवराज का अव sean हो का पर लेकational से लिज이리 एसे देने स्टाइवन युवराज को झनल ऑ हो और है झाल, झाल... कि दूर दूर तक मानप की च्छाय बें दिखाय नहीं दे रहे हैं जिस रूप नगर का पत पूछा जा सके पता ने कहा गया हूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा हूँ वो यूति कौन है इश्वर ने मेरी प्रात्ना सुन ले लट्टह मैं टूप नगर के निकट आ गया हूँ यूति और यूति तुम कौन हो मैं इस चंगल की बनवासी नहीं हूँ आप कौन है पथीक मैं बन राज्टह क्या चनरमुंखी के राज्शक यूत निकला था मगर पत्थ पत्न क्या था है क्या तुम मुझे चनरमुखी के राज्शका पत्ती हो सब्दू आप वहां क्यों जाना चाहते हूं क्या आप नहीं जानते वहां आज तक कोई भी मनिश्य नहीं पहुंच पाया है जानता हूं मगर मैं वहां अवश्य पहुंचूंगा यह मेरा बोर्शा है क्या तो मुझे वहां जाने का मार्क बता सकती हो मार्ग तो मैं बता दूंगी किन्तु आप इतनी कथी मार्ग को पार करके रुपनगर कैसे पहुंच पाएंगे क्या आपको अपनी प्राणों का थोड़ा भी भेनी है भाई होता तो एक अधिन मार्ग नहीं पकड़ता कि मुझे सिर्फ अपना लक्ष दिखाई देता है कि रिप्या शीकर से शीकर मुझे वहां जाने का पत बता दीजिए बताती हूं पतिक किन्तु आप इस एकड़ों यूराजों की तरा चंद्रमुख्य को पाने के लिए अपने प्राणों को संकट में डानने जा रहे हैं इस फूल से मेरे प्रता शुकित रिष्टी वापस लोड़ सकती है और यही मेरा लक्ष है आपका लक्ष कठीनी नहीं असंभव भी है सुना है राजकुमारी चंद्रमुख्य अपने उस मायम फूल को अपने प्राणों से भी अधिक प्रेम करती है और उस फूल को उसने कहां छुपा के रखा है वो आज तक कोई भी भी जान पाया है सिवाए चंद्रमुख्य के फिर आप उस फूल को कैसे प्राप्त करेंगे कि मैं कुछ नहीं जानता है पर सिर्फ इतना जानता है कि अगर वो फूल ठिला है तो सिर्फ मेरे पिता शिक्रिशी लुटाने के लिए खिला है अगर तुमने शिक्रिपत नहीं बताया तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा चाहे कुछ भी हो जाए ए युपति कौन हो तुम कहां से आई हो और कहां जा रही हो जीगर बताओ हुजूर मैं तो यही की रहने वाली हूँ किन्तु यह पतिक मुझसे चन्नलुकी के राज का पत्त पुछ रहे थे इसलिए मैं यहीं रुप गई और तुम कौन हो मैं अलका पुली नरेश के पुत्र बन राज हूँ रूपने गर जाना चाहता हूँ आप कौन है यो राज यहीं समझेजिए कि हम आपके शुबचिंत हैं शुबचिंतक हाँ शुबचिंतक हम राज कुमारी चंद्रमुखी के सेवक हैं और उनकी आग्ये मुझार भटके है यूराजों को सही मार भिखा करके हम उनके लक्ष तक पहुंचाना अपना परम करता में समझते हैं मेरी तपस्या सफल हो गई मैं बहुत समय से मायवी जंगल में भटक रहा था कि तु आज मुझे सही मार मिल जाएगा मिल जाएगा नहीं पत मिल गया है यूराज ये तो अच्छा हुआ कि हम दोनों ठीक समय पर आगे अन्यता रूपनगर की मायवी शक्तियां तुम्हें समाप्त कर देती है चलो हमार के साथ चलो तुम ठके वे लग रहे हो रूपनगर का पत अब अधिक दूर नहीं है मैं आपका योपकार कभी नहीं भूरूंगा चंद मुखी के फूल को पाने के पश्चात मैं आपके अपकार का बतला तरूट चुकाऊंगा विलम मत किजी यो राज साज धलने वाली है और संध्या होते ही रूपनगर जाने वाले सारे के सारे मार्ग अवरुद्ध कर दिये जाते हैं इसे तकार अपने अश्य बैठिये और हमारे साथ चलिए चलिए आईए आईए कि अ क्या कह रही है है अपकी बातों संदे कि पस्चा को साफ दिखाई दे रहा है कि पानी सर के उपर से बिज़ग चुका है इससे पूर्व की रूपनगर पर कुई संकट आए हमें महराज को तुरंट सुचित कर देना चाहिए नहीं अभुमेन्यू महाराज का स्वास्ता ठीक नहीं चल रहा है हम उन्हें ऐसे कोई सुचना नहीं दे सकते जैसे सुनने के पस्चात उनके स्वास्ता पर विप्रीत असर पड़े किन्तु देर हो गई तो रनवीर सिंग को भर पूर अवसर मुल जाएगा और वो हमारे अतिती योवराज को बंधग बना लेगा अत्वा उनके प्लाण ले लेगा कि अधी ऐसा हो गया तो बाहर की दुनिया का कोई भी योवराज रूपनगर के और आने का सहस्नी करेगा तुम ठीक के रहे हो अभी मैंन्यू कि सुना हे संसर के सारे राजा महाराजा और यूवराजो को पता चल गया है कि रूप नगर के पर में जो एक बार आता है वो वापस लोट कर अपने राज्य कभी नहीं जा पाता है पाता नहीं हमारे ये सुन्दर राज्य को किस की नजर लग गए हमारे ये सुन्दर राज्य को महल में रहने वाले उनी शक्त्रियों की नजर लग गए है जिन्हें महराज ने विश्वास करके उचे-उचे पर दोकर बठाया है। रंबीर सिंग, राजबीर सिंग, वीरेन सिंग और नागराज की तरह और भी कई बड़े अधिकारी हैं, जो महल की दिवारों को दीमक की तरह चाट-चाट कर कमजोर कर रहे हैं। जोड़ी उन पर शीगर अंकुष नहीं लगाया, तो ये राक्षा स्ट्रूप नगर को उजार देंगे। ऐसा हम कदापी नहीं होने देंगे। अभी हमने महल के शत्रों को थोड़ी धेल दे रखी हैं, ताकि उन्हें सतर्क होने का अफसर ना मिल पाए। इन्दु उनकी हर गति विध्यूँ पर हमारी दृष्ट्री है, हमें उस जंगल पर भी दृष्ट्री रखनी है, जहां बाहर से आई युवराजों पर रनवेज सिंग की सेना खात लगाकर बैठी है। तुम ततल हमारे विश्वास पात्र सैनिकों को जंगल भेजने के आदेश दे दो, ताकि दोनों युवराजों की रक्षा की जा सके। इसका ताक्त पर यह हुआ कि आपने युद्ध का आदेश दे दिया है। नहीं एभुमैन्यू, हमने युद्ध का आदेश नहीं दिया है। अपितु बचाव का पच्चुना है। हमारे सैनिक दूर से उन पर दृष्टी रखेंगे। यदि बाहरी राज्य की युवराज रनबीर सिंख के सैनिकों पर भारी पढ़ गये। तो हमारे सैनिकों को तलवार उठाने की कोई आवशक्ता नहीं पड़ेगी। किन्तु यदि रनबीर सिंख के सैनिकों ने उन्हें माने का या बंदी बनाने का प्रायत न किया। तो हमारे सैनिक रनबीर सिंख के सैनिकों पर भारी पढ़ जाएंगे। आपकी रनबीर सिंख के सैनिकों पर भारी पर जाएंगे। पोड़ाटरी नहीं हो कि अ apoyo प्रुदित में टॉड़ाटरी वो भग कर दो ॉब टे लूब में उली हो फॉब टो जो जब टॉब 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 है वो अन्सक शफन दो किया हुआ हम लोग रुक्यों गए कि आगे जाना अब संभव नहीं है हम यहीं कहीं पर डेरा डालना होगा क्यों अभी तो अंदेरा भी नहीं हुआ हम कुछ दूर औरा की जा सकते हैं नहीं युग्राज हम इस जंगल के चप्पे चप्पे को चानते हैं जैसे ही अंदेरा हो जाएगा सेक्ड़ों हिंसक पशू आकर हम पर आक्रमिंट कर सकते हैं अद्धेरा इतना हो जाएगा कि पदेखना तो दूर हाथ को हाथ नहीं दिखाएदेगा इतने घने अंदेरे में आगे बढ़ने करत How कि संकरत को नीहीं होता देना है हमारे लिए अच्छा ही होगा कि हम यहीं डेरा डालने और विश्राम करें और सुबह की पहली की रन फूटते ही हम नय यूवराज के साथ रूपनगर के और प्रस्थान करें किसी में हम सब की भलाई है क्यों यूवराज आज रात यहीं डेरा डालके रुख लिया जाए आज आज रात विश्राम करके कल सुबह की पहली किरन फूटते ही हम यहां से रूपनगर के लिए प्रस्थान करेंगे अब जैसा उचित समझें वैसे ही करें और वैसे भी मैं इस जंगल के बार में इतना नहीं जानता जोतना आप लोग जानते हैं मुझे तो कि इतनी प्रसंद रता है कि आप मेरे जंगल में भठकता बंध हो गया है अगर आप लोग नहीं मिलते तो पता नहीं कब तक मैं इस माय में जंगल में भठकता रहता हमारा कार यहीं भठके वेपतिक को सही राह दिखाना है युग राज जैसे ही राजकुमारी संद्रबुखी आपको सुरक्षित देखेंगी पूरे राज्य में मिठाइया बढ़वाएंगी और एक नए अथिती के आले के कुशी में अन्य कारेक्रम आयुजित किये जाए कि बस सुभा होने की प्रतिक्षा कीजिए आप सूपुशल रूपनगर की सीमाओ के भीठर होगे मैं आपका युपकर जीवन भर नहीं भूलूँगा आप कुछ जैसे उचित लगे आप वैसे ही कीजिए मैं केवल आपके साथ साथ चलूँगा यदि आपके इतने उचे विचार है तो समझे अब आपको कोई कर्ष नहीं होगा लोहा सिंग हमारे आतिती के ठैरने की उचित व्यवस्ता की जाए और हां दियान रहें इन्हें क कोई गश्त ना हो आप चिंता मत कीजियो हुदूर युवराज के संपूर्ण विश्राम और सुरक्षा की पूरी युवस्ता की जाएगी तैनिकों यहीं पर डेरा डाल दो और युवराज और हमारे ठैरने की उचित व्यवस्ता करो ओफ वन्राज तुम्हारी ये दुखबरी कहानी सुनने के पश्चात हमें ऐसा प्रतीत होता है कि चंद्रमुखी का वह अनुका फूल तुम्हारे लेती आवश्यक्षा कि यदि तुम्हें उस फूल की प्राप्ति करनी है तो तुम्हें रणवीर सिंग का सहारा लेना होग रणवीर सिंग चंद्रमुखी के सबसे विश्वास पात्रमंत्री है वो यदि चाहें तो बड़ी आसानी से उस फूल को प्राप्त करके तुम्हें दे से अन्यता उस फूल को प्राप्त करना तो दूर उसे देखना भी असंभाव है कि दल सवेरे हम जैसे ही रूप नगर पहुचेंगे हम तुम्हें रणवीर सिंग से मिलवा देंगे रणवीर सिंग नहीं है जिसके लिए दुर्गेश्वरी के हरवी वो यवराज को बंदग बना लेता है तो लोग मुझे छलकपड करके रणवीर के हाथों बंदग बनान जाते हैं इनसे संदर करहना होगा युवराज कि सोटे पड़ गए है तो जूर्गे संदर में कह रहे है ना वह सचमुट में बहुत ही दयालू है आपसे मिल करके उन्हें बहुत प्रसंद्था होगी यह है बाहर से आये हुए सारे युवराजों का आतिति संद्दार स्वा मिनने के पश्चार आपके सारे दुख दर्द देखते ही देखते दूर हो जाएंगे अरे आप तो फिर से सोच में पर जाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ अगर आप लोग मुझे नहीं मिलते हैं तो फिर मेरा क्या होता पर अन्मीर सिंग से अवश्य मिलूंगा यदि आपने उनसे मिलने का रिड़ने ले ही लिया है तो समझ लीजिए चंद्रमुपी का और पूल आपने प्राप्त कर लिया है जिसकी तलाश में ना जाने कितने दिनों से आप इन जंगलों में भटक रहे हो अब रात बहुत हो चुकी हमें जाकर विश्राम करना जाएं क्यूंकि कल सवेरे ही हमें रूप नगर के लिए कूच करना है ताके हमारे अथी थी कि लक्ष की प्राप्ती हो सके चलो यू राज तेरे में जाकर विश्राम किया जाएं शमा करना मुझे खुले आकाच के नीचे सौने की आदत है आप लग अंदर विश्राम किजिए मैं यहीं विश्राम कर लूँगा जैसी आपकी इच्छा योराज यदि कोई भी कस्थ हो तो हमें निसंकोच आवाज दे देना लोहा सिंग हुजूर हमारे अधिती का ध्यान रखना वाय योराज का फूरा भ्यान रखना शुब रात्रि यो राज शुब रात्रि योराज शुब रात्रि शिवराज हमारे जंगोल में पास जाएगा, तो हमने सोचा भी नहीं था शिवराज को पांसने के लिए ना तो हमें किसी कार्ट बाहना पड़ा और नहीं अपनी शक्ति का प्रयोग करना बड़ा बिना कुछ किये ही इस पर हमें विजन श्री प्राप्त हो गई कि राज चीटे ही हम इस युगराज को पकड़कर भाई रणवी सिंग के कारा कार में टाल देंगे और फिर देखना मुझे इंदर पताब सिंग के भागने की पीड़ा भूल कर भाई इस नए युगराज को पंधर के रूप में देख कर कितने प्रसंद होंगे अब जाकर सोजाओ और सुबा होने की प्रतिक्षा करो हुआ है हुआ है हुआ है है किर्जून से नहें वे सुछून से लिएा लाप पर हाँ अवाँ किर्फकृ टुछ प्रॉध अवाँ किर्फकृ एखकृ किर्फकृ प्रफ़ख पुछ दो जे घर दिया अंहाओ यह दो अंहाओ आम आजाओ आयाओ फुफ आजाओ आजाओ अहाओ व्रूप प्लाएंवानि 車 कर एंगां कर एंगह पिले ओिर लिक जि ऌनाओी बार आगिरा ये ज पुत प्रेखल Mary CBS संग फें कि ऊडिए्या जाए के इनागा bleekश टीरills uh कि छुआ से हैं कि छुआ है कि एपarah व चुार कि एंग हुआ! द unut भाइ चाह्ट अब क rodz Criminal भाग तूम इया? नहीं इंड को आई र मिकूआ! जाए निको यह वो भूजूद यह युवराज कहा चला गया अरे तुम लोग पहरा देने देजिन तो तो सो रहे थे अरे मेरा मूँ क्या देखो जाब तो अरे जाओ डूडों से जाओ लोहा सिंग भूजूद इतने रात क्यों चिला रहे हो वो युवराज यहां पर नहीं है लगता है कि हमें वो चक्मा देखर के भाग गया है चक्मा देखर के भाग गया है परंतु कैसे रात्री कीрутी तो कुछ भी दिखाई नहीं देता तो वो कहा जा सकता है तो मैं भी सोच ऺाहा हù हुजूर कि कहें étant कोई जंगल का उसे पशूत उठाकर यह कैसी बाते कर रहे हो लो आसे इतने सैनिकों के रहने के पश्चाद किया पर जंगली पशू कैसे आ सकता है और वैसे भी यदि उसके किसी जंगली पशू ने हमला किया होता तो कम से काम उसकी चीखने की आवास तो हमें अवस्ष्य सुनाई देती लगता है कि आप सब्सक्राइब यहां पर आग जल नहीं है और जहां तक मैंने सुना है कि आग की निकट कोई भी जंगली पशु कभी भी नहीं आता अवश्य इसमें को पहरे पर रहने के पश्चात यहां से मनिष्य तो क्या पायू भी बचकर नहीं निकल सकती तरकार युव्राज का कहीं पता नहीं चला पता नहीं चला अरे मुर्ख हो डेयरे से बाहर निकल कर जंगल की चारों पहल जाओ और शुल्द अ जल्द उस युवराज को पकड़ कर हमारे पास ले आओ, जाओ, लोहा सिंग, यदि ये युवराज हमारे हाथ से निकल गया, तो भाई जी के सामने हमारा मस्तक शरम से जुग जाएगा, हमने सोचा था, कि भाई जी को तीन-तीन युवराज की भेट देंगे, परन्तु जो ए जो भाई है, मुझे अपने सैनिको पर तोन विश्वास है, कि वो अपने से निकल पर से आप हमारे विश्वास हों गया है, लोहा सिंग, एक युवराज, इतने सैनिकों के होते यहां से कैसे चला गया, हाथ पे हाथ धरे बैठने से कुछ नहीं होगा, हमें शीक रही उस य आग गया दे तो मैं जंगल में जाकर किस युवराज को खोसता हूं, जदी मुझे वो युवराज मिल गया, तो मैं अपने मुख्य के एक भी प्रहाज से उसके मस्तग के टुकड़े टुकड़े कर दिया। नहीं लो आ सिंग, हमें उसे इतने चल्दी प्रित्यू टंड नहीं देना है, एक बार हमें उसे पकड़कर काराकार में डाल देने दो, फिर हम उसे थड़पा थड़पा कर मारेंगे, समय व्यत करने से कोई लाब नहीं होता, चलो कि दो दिनों की बासता, फलक जमी की है जवा, वो तो है खामों की पने, शंद्रव की, शंद्रव की, शंद्रव की, शंद्रव की, प्राकर्टिक विरासत से परिपूर उत्तरपूर वीर राज हमेशा से अपने नैसरगिक, सौंदर्य और साफ सफाई के लिए चर्चा में रहा है जाए कि अओगी। युश्माटिक शचा में, अजिम उवा, कि अभगि के रहा है रखज की, शंद्रव मेंगश यू की, शंद्रवाँ K श्राकर्डब यूर्रे से अवां की, विर ऊप हैंसर्वा की, शंद्रव की कईन्सादर मितको ऑ्राज